आलू से बना बेहतरीन और लाजवाब सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसे आप डिनर या ब्रेकफास्ट या किसी टाइम आप बना के खा सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके घर में मेहमान आ जाएँ तो ये सब्ज़ी आप फटाफट बना सकते हैं। बहुत ही कम समय में बन के तैयार होता है। उबला हुआ आलू लिए हैं तो इसे हम काट लिए हैं तो बड़े बड़े पीस करिएगा। आलू को छोटे बिल्कुल ना करिएगा। एक बर्तन लेना है, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच देगी मिर्च है, आधा चम्मच भुना जीरा है, आधा चम्मच गरम मसाला लेना है। अब इसमें एक छोटी कटोरी से इसमें हम दही डालेंगे, जिससे स्वाद दुगना बढ़ा देगा। तो अगर आप बड़ी कटोरी से डाल रहे हैं तो आधा ही कटोरी डालें, तो ये छोटी कटोरी है तो एक छोटी कटोरी से हम डाल रहे हैं। दही एकदम ताज़ी होनी चाहिए, खट्टा बिल्कुल ना हो, नहीं तो स्वाद ख़राब कर देगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें, अच्छे से इसे फेंट लेना है, तो चाहे आप चम्मच की मदद से भी इसे फेंट सकते हैं। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हमने शिमला मिर्च और प्याज ले लिया है, तो प्याज मीडियम साइज़ का और शिमला मिर्च भी एक ले लिए हैं, छोटा पीस, इसे स्लाइस में काट लिए हैं। गैस फ्लेम को ऑन कर दिए, कढ़ाई चढ़ा दें। तीन चम्मच सरसों का तेल डाल दिए हैं, तो तेल आप जो पसंद करते हैं वो यूज़ कर लें। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, आधा चम्मच अजवाइन डाल देंगे, अच्छे से इसे तड़कने दें। अब इसे हम चला देंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। थोड़ी देर इसे हम भुनेंगे और भुनने के बाद साथ साथ में इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च डाल देंगे और इसे हम एक मिनट भुनेंगे हाई टू मीडियम फ्लेम पे। इसे हमें थोड़ी देर सौते कर लेना है, यानी थोड़ी एक मिनट इसे हमें भुन के तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे आलू उबले हुए और बड़े-बड़े पीस में कटे हुए। अब इसे हम भुनेंगे दो minute high to medium flame पे। तो दो मिनट इसे हमें भुन के तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं भुनते भुनते आलू का थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया है। बस अब इसे हम एक प्लेट में खाली कर लेंगे। तो हमने प्लेट में खाली कर लिया है। तो दोबारा से हमने कढ़ाई चढ़ा दी है और अब इसमें सरसों का तेल डाल देंगे एक चम्मच और इसमें डालेंगे कलौंजी यानी मंगरेल, अच्छे से तड़कने दें। दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ वो भी डाल देंगे इसमें और एक छोटा टुकड़ा, एक इंच टुकड़ा अदरक है, इसे हम घिस लिए हैं, तो चाहे आप चॉप भी कर सकते हैं। और इसका कच्चापन निकाल लेना, थोड़ी देर इसे भून लेना है।
अब इसमें डालेंगे दही मसाला जो हमने मिक्स करके फेंट के रखा था, वो डाल देंगे। और इसे हमें लगातार चलाते रहना है। अब इसे रुकना बिल्कुल भी नहीं है तो गैस के फ्लेम को हाई टू मीडियम ही रखना है और इसे बराबर चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं चलाते चलाते इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है, यानी पकना शुरू हो गया है और इसमें तेल बहुत अच्छे से उभर गया है, बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब इसे हम थोड़ी देर और पका लेंगे, यानी कि एक से दो मिनट के अंदर में ये पक जाना चाहिए और इसे बराबर चलाते भी रहना है। अब इसमें ऐड हमें करना है भुने हुए आलू और शिमला मिर्च। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर भुनेंगे। अब भुनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच इसमें डालेंगे नमक। सेंधा नमक है तो नमक आप कोई भी यूज़ करें और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक डालेंगे जो स्वाद को दुगना बढ़ा देगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा ही डालेंगे क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला है तो बहुत थोड़ा सा ही काला नमक डाले हैं। और इसे जो है अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें धनिया डाल देंगे। तो आप अगर सूखी सब्ज़ी पसंद करते हैं तो बस यहीं पे ये सब्ज़ी तैयार हो गई है, तो आप जो है खा सकते हैं। लेकिन हम थोड़ा सा लिक्विड वाली सब्ज़ी बना रहे थे, थोड़ा सा इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। एक बड़े कप से एक कप पानी इसमें हम गर्म डालेंगे, ठंडा बिल्कुल ना डालिएगा, नहीं तो क्योंकि ये सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है तो गर्म ही डालिएगा। बस सब्ज़ी में एक उबाल आ जाए अच्छे से, तो आप देख सकते हैं अच्छे से उबाल आ चुका है सब्ज़ी में। इसे हम मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर इसे हम पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं। और अब एक कलछी लेना है, इसमें एक चम्मच घी डालेंगे तो घी को हम गरम कर लेंगे। और देख सकते हैं सब्जी में तेल बहुत अच्छे से उभर के आ गया है। तो गैस की फ्लेम को यहीं पे हमें ऑफ़ कर देना है। घी गरम हो चुका है, एक चम्मच देगी मिर्च डालेंगे। बस अब इसमें छौंक लगा देना है। बहुत ही टेस्टी लगता है। देगी मिर्च से कलर बहुत अच्छा आएगा और घी से स्वाद सब्जी का बढ़ जाएगा। थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल के गार्निश कर देंगे तो आप इसे पूड़ी, पराठा, नान या सिंपल पराठा या धनिया पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है। ट्राई ज़रूर करिएगा। आज की रेसिपी आप लोग को कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक, subscribe और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद। पसंद आए तो लाइक करना।